हालो गार्स कैसा मिना प्रतिकुरा आप देखने में केंग डेटेलिंग में यह स्कूटी यह होंडा एक्टिवा 110 cc जी हां और आपको बता दूँ आजकल बाइक को स्कूटियों में क्या हो रहा है नकली पेरिंट लगा के दिया जा रहा है अब जैसे आप देख सकते हो क्यों एक जगा रीबन था साइड में एकटिवा की साइड में मौसी रिबन होता है फृंट साइड Nach आ sagt में जब नहीं स्कूटी लेते या बाइक लेते तो यह साइड़ों में भी था तो हमनें Android में क्यों हो रहा है तो हमने रिबन हटायी रिबन में क्या हों हुआब गम तो जिरूद देखना अगर आपको और भी टाइप की पीपेफ करवाने तो अवेरेबल है में पस जैसे यह इंडियन वेडियंट है और उसके बाद आती है 3M उसके बाद यह टीपी हो टीपी होती बहुत महंगी कि यह देखिए यह अपको दिख रहा होगा यह देखिए यह निकल चुका है साफ करते करते हैं तो दिहान से रहेगे जब भी आप नहीं बाइक है स्कूटी लेते हो तो प्लीज यह देखके जहूँ ले कि आपको सही जगा मदब सही पेंट मिले तो आप देख सकते हो अब यह उतर चुकी कितनी शाइनिंग आरिया जबदस ऐसा काम का करना पढ़ेगाा क्वा कि आम के अटीब करने की सुरस्त तो आपको मुकिंग करहा कराना तो आपको बुकिंग कर आ पांटी वाली पांटी सार वाली दुबाई बेज जा है 1 85-75 माइक्रोंस होगे तो इसमें तीन सार-पांट साल अगर आपको लंबा करवाना है लंबी टाइम की च्छुट्टी तो यह आपके लिए बैस यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब किजि यह खुड आईगे उसी काम होगा जैसे आप देख रहे हैं लेमिनिशन क्यों क्यों कर्वाते मैंना पीप्याइफ क्यों करेते हैं चाहाई डिन बाइक लगा तो लगा लेगे लिज़ पहर दिन बाध लगा लगा यह पांच यह दिर ना अपको बताते वहीं तो मैट में नहीं है मैं आपको पहले दिए कर दूं बाकि आप नॉर्मल इंडियन और 3M कराना चाहिए लेमिनेशन उसमें पर ग्लोसी में दोनों मिल दाएगा तो मैं क्या गया तक घर बैठ आप टीप यू करा सकते हो इसके सचाहिस होगे आपके डिसेंस के साथ से और वह एड्वांस प्रिमिंट होगी जो भी जहां पर भी आप बाकी बाइक सब्सक्राइब करवाना है तो मैं आपको उसके साथ से प्राइस बता दूंग प्लीज नीचे कमरे में मत लिखिए प्राइस वगरा जानने के लिए मुझे कॉल यो वाट्सअब करें काफी चीदें पूछी नहीं होती है मैं अटा शाहिन ने कौन से करवानी है तो प्लीज कमेंट मत लिखिए कोईश करो कि आप मुझे कॉल यो वाट्सअब करो डाउट वकर रहो तो उसके लिए चुरू सॉल्व करूंगा तो दोस्तों बताना कै कैसी लगी वीडियो आशक तो आपको अच्छी लगी होगी मिलते एक लीडियो में गुट बाए